क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services पे आज आपके समक्ष लेके आ गया है 25 मार्च का current affair. हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषाओं में UPSC, UPSC का EPFO, other state PC examination के लिए जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं आज के, वो हैं आपका voter verifiable paper audit trail, V V P A T आपने नाम सुना होगा, ठीक, जिसमें से पर्ची निकलती है, आप देख लेते हो किसने किस आपने किसको वोट किया है और फिर वो जो है बॉक्स में गिर जाती है, आपको मिलती नहीं है, ठीक। यमन के हूती विद्रोहियों के समक्ष Riyadh की युद्ध विराम योजना, ये मैंने अभी कुछ दिन पहले इसका जिक्र भी किया था। देखिए फिर से अब इस पर ceasefire plan का जो है आ गया है और रेमन हूतीस से संबंधित Riyadh यानी कि सऊदी अरेबिया की तरफ से पहल करी गई है। देखते हैं कितना कामयाब होता है, बहुत ही मुश्किल है। कोविशील्ड जो डोज है, जो वैक्सीन है कोविशील्ड, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने बनाया है, उसके लिए इंटरवल दो अब इसमें लगते हैं डोज। पहले जो इंटरवल था वो था आपका चार से छः हफ्ते, अब ये बढ़ा के जो है चार से आठ हफ्ते कर दिया गया है, ठीक। और कहा गया है कि अच्छी जब इसके बीच का डिफरेंस बढ़ाया जाता है दोनों के बीच में तो इफेक्टिविटी ज़्यादा आती है। चौथा है RBI ने एक सेटअप किया है Panel, जो कि ये मूल्यांकन करेगा बैंकों की एप्लीकेशन, ठीक। RBI की एक प्रणाली होती है टैप ऑन, ठीक है ना, टैप ऑन बैंकिंग लाइसेंस से संबंधित है ये, कि हमेशा मतलब बैंकिंग लाइसेंस ओपन रखेगा, ऐसा नहीं है कि वो बंद कर रखे हैं। और जो लोग भी बैंक के लिए एप्लीकेशन के लिए अप्लाई करते हैं तो उनको जो है इसके लिए एक Panel बनाया गया कि वो मूल्यांकन तो करे भैया कि जिन्होंने अप्लाई किया है वो ठीक किया है कि नहीं किया है, इस तरीके से, ठीक। और इंडिया का पहला Farmer Producer Organization का पोर्टल बन गया है, ठीक। Farmer Producer Organization क्या होता है? फार्मर प्राइवेट प्लेयर और जो ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं। अब ये लोग जो भी फार्मर्स हैं उन सब की जो ऑलरेडी एफपीओ बन गए उनके बारे में जानकारी तो होगी होगी, जिस क्षेत्र से है उसकी जानकारी तो होगी होगी। जो लोग नहीं अभी एफपीओ बना पाए हैं वो लोग भी इस पोर्टल पर जाके एफपीओ बना सकते हैं आसानी से। और सबसे बड़ी बात है कि किस राज्य ने इसको सबसे पहले चालू किया है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण जानना, ठीक। और आगे बढ़ने से पहले आप लोग बता दें कि EPFO 2020 का current affair आपका क्रैश कोर्स सॉरी और UPSC 2021 का पूरा पूरा Complete Paid Group हमारा चल रहा है। आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पर कॉल करके, ठीक। पहला देखिए आज का जो टॉपिक है वो है voter verifiable paper audit trail. Election commission ने ये डिसाइड किया है कि अभी चार राज्य और यूनियन टेरिटरीज में जो इलेक्शन होने वाले हैं उन सभी में सभी पोलिंग स्टेशंस पर वीवीपैट की मशीन लगेगी ईवीएम के साथ में। ध्यान रखना, ईवीएम के साथ में लगती है, ऐसा नहीं कि ये लग गई तो ईवीएम हट जाएगा, ईवीएम वैसे ही रहेगा। जैसे यहाँ पे देखिए वो ये मशीन होती है ईवीएम, ठीक, आप यहाँ पे बटन दबाएंगे, बटन दबाने पे वहीं पे पास में इस टाइप की मशीन रखी होगी जिसमें आपको यहाँ पे दिखेगी, स्लिप आएगी। स्लिप के में क्या क्या होगा, कैंडिडेट का नाम जिसको आपने वोट दिया, ठीक। जैसे कई लोग कहते हैं ना कि हम दबाते कहीं हैं और जाता कहीं है, ठीक, तो उस चक्कर को ही गलत करने के लिए और ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी बढ़ाने के लिए वीवीपैट लाया जाता है। इसमें क्या है कि आपने वोट डाला अगर इसको, तो यहीं आया है कि नहीं आया, इसी, अ, इसी पार्टी को वोट गया कि नहीं गया, ये देखने के लिए होता है। कैंडिडेट जो है सीरियल नंबर देखेगा का उसका रहता है सीरियल नंबर, उसका नाम रहता है कैंडिडेट का और उसका सिंबल, ठीक, जिस भी पार्टी का है, ठीक है। और इसमें जो है 1500 से ज़्यादा नहीं बना सकता है, स्लिप जो है 1500 तक की होती हैं एक वीवीपैट में। अच्छा, पोलिंग बूथ भी जो होता है वो भी 1500 से ज़्यादा नहीं हो सकता है। तो इसमें खा-, ये इसलिए अच्छा है कि भैया इससे ज़्यादा तो नहीं हो सकता। कोई मान लीजिए किसी ने स्लिप निकाली 15,000 और पता चला वोट डाल दिए, तो ये नहीं हो सकता। एक वोटिंग मशीन जो वीवीपैट वाली है उसमें 1500 से ज़्यादा होते ही नहीं है, ठीक। पोलिंग स्टेशन में भी जो एक पोलिंग स्टेशन बनाया जाता है उसमें भी 1500 से ज़्यादा होता ही नहीं है, ध्यान रखना, ठीक। जो प्रिंटेड वीवीपैट स्लिप होती है वो 7 सेकंड के लिए आपको दिखेगी, ठीक है ना। यहाँ पे जो है ये 7 सेकंड के लिए आपको दिखेगी, फिर ऑटोमेटिकली कट के बॉक्स में ही चली जाती है अंदर, सील्ड बैलेट कंपार्टमेंट होती है, आपको मिलती नहीं है, ये नहीं खींच के काट लिया रख लिया, ठीक। और उसके बाद वीवीपैट जो है ये वोटर्स को हेल्प करती है देखने के लिए कि हाँ जिसको दिया उसी को गई है। और प्रिंटर जो होता है वो रिकॉर्ड करता है वोटर का सिलेक्शन और शो करता है। डिस्प्ले यूनिट जो होती है वो शो करती है कि अगर कोई एरर हुई है तो। लेकिन इन सब के बाद भी एक सबसे बड़ी चीज़ ये है कि वीवीपैट से जो वोटिंग होने के बाद जो काउंटिंग होती है, ठीक, जिस दिन रिजल्ट घोषित, घोषित किया जाता है, तो काउंटिंग के समय पे वीवीपैट को नहीं गिना जाता है, समझना मेरी बात। वीवी जो आपकी ईवीएम्स हैं इन्हीं को गिना जाता है। जब कभी उसमें जो है विवाद हो जाएगा ईवीएम से जुड़ने पर, तब जो है वीवीपैट को जोड़ा जाता है, समझ में आ रहे हो? तो ये मतलब पहला ही प्रेफरेंस नहीं होता है कि हम पर्ची उठा के इसको गिनने लगे। पहला प्रेफरेंस काउंटिंग के समय पे ईवीएम से ही है, उसको उस पर अगर विवाद हुआ तब जो है वीवीपैट को जो है काउंटिंग काउंट किया जाएगा। तो ये अभी भी ईवीएम ही पहले काउंटिंग का जो है स्रोत रहता है, ठीक। ये है वीवीपैट, मैंने आपको बता दिया। मेथड प्रोवाइड फीडबैक देता है और एक इंडिपेंडेंट वेरिफिकेशन सत्यापित सिस्टम है वोटिंग मशीन के साथ में। एक तरीके से आप ऑडिट कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिक रिजल्ट क्या दे रहा है क्या नहीं। इसमें नेम और ये सब कुछ मिलता है। सिग्निफिकेंस यही है इसमें, इलेक्शन फ्रॉड और जो है माल फंक्शन नहीं करता है, ठीक। ऑडिट कर सकते हो इलेक्ट्रॉनिक रिजल्ट का जो है। और destroy votes, it serve as an additional barrier to change और डिस्ट्रॉय वोट्स। वोट्स को जो है डिस्ट्रॉय नहीं किया सकता, ये वाली बात है। ईवीएम जो है ये इंश्योर करता है कि एक्यूरेसी है, पूरी पारदर्शिता के साथ साथ मतदान प्रणाली की सटीकता सुनिश्चित करती है, मतदाताओं का विश्वास बहाल करती है। इसका यूज़ जो है पहली बार तो सजेस्ट किया गया था ऑल पार्टी मीटिंग में अक्टूबर 2010 में, ठीक। लेकिन पहली बार यूज़ कहाँ हुआ था, ये 2013 में यूज़ हुआ था नोकसेन असेंबली सीट जो कि नागालैंड में है और नागालैंड के तुएनसांग डिस्ट्रिक्ट में है। नोकसेन असेंबली सीट 2013 में पहली बार यूज़ किया गया। अच्छा, इसी के साथ यह बताइए कि ईवीएम पहली बार कब यूज़ किया गया था, कौन से में, केरला में एक जगह है उसका वहाँ यूज़ किया गया था, बता दें आपको। और पहली बार कौन से जनरल इलेक्शन में जो है फुली जो है यूज़ किया गया था ईवीएम का, ये आप लोग को बताना है, ठीक। और ईवीएम में कितने कैंडिडेट्स, चलिए ईवीएम पे आप आज आप लोग को जो है एक वो लिखना है, ईवीएम में कितने कैंडिडेट्स का जो है नेमिंग आ सकता है, ईवीएम पे आपका आज जो है होमवर्क है, ठीक। बना लेंगे ना, जैसे बी एच ई एल बनाता है आपका, ठीक, ई सी I L बनाता है, कौन बनाता है बताइए, ठीक। ये वाली बात है। वी वी पी ए टी जो है ई वी एम डिप्लॉयड हुआ था एट पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी 2014 के लोकसभा इलेक्शन में। आठ पार्लियामेंट्री जो कॉन्स्टिट्यूएंसी थी, ठीक, चुनावी क्षेत्र थे, वहाँ पे हुआ था संसदीय क्षेत्रों में। 2019 के में पूरे में हुआ था, जितनी भी कॉन्स्टिट्यूएंसी थी सब में हुआ था, ठीक। एक आप लोग के लिए होम होमवर्क और है, डिलिमिटेशन कमीशन, ठीक। मैं आपको बता दूं, डिलिमिटेशन कमीशन एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। कई लोगों को लगता है कि कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है आर्टिकल नंबर बयासी में, if I am not wrong, तो ये संवैधानिक बॉडी नहीं, ये वैधानिक संस्था है। टाइम टू टाइम जो है पार्लियामेंट जब लॉ बनाती है तब ये जो है पिक्चर में आती है। इसको हिंदी में बोलते हैं परिसीमन आयोग, ठीक। इसके बारे में जो है आप लोगों को बताना है और लिखना है आज, इसको करना है, polity का टॉपिक है। Riyadh प्रेजेंट कर रहा है एक सीज फायर, ठीक, युद्ध विराम योजना यमन के हूतीज से। हूती ये असली नाम है, ध्यान वैसे मजाक में समझिएगा कि बहुत बड़े हूत हूती हो रहे हो तुम, ठीक। साउथ ऑफ सऊदी अरेबिया जो है उसने ये पीस इनिशिएटिव लाया है और जो है जो कि एंड कर सकता है वॉर यमन में, ठीक। किसकी निगरानी में होगा ये सीज फायर? यूएन के सुपरविजन में होगा। और इसके ये जब सीज फायर हो जाएगा तो उसके बाद जो है एयर और सी के लिंक्स जो है ओपन हो जाएंगे, ठीक। सऊदी अरब ने यमन के में युद्ध विराम, युद्ध समाप्त करने के लिए एक नई शांति पहल पेश की, जिसमें संयुक्त राष्ट्र के पर्यवेक्षण के तहत राष्ट्रव्यापी युद्ध विराम और हवाई, ठीक, और समुद्री जो है संपर्कों को फिर से स्थापित करना शामिल है, ठीक। अब देखिए ये जो है मैप, इसमें दो यूज़ किए गए हैं। एक तो ये वो वाली एरियाज हैं जहाँ पर हूती, मतलब यमन में क्या है कि कई लोग, अभी पूरी कहानी समझेंगे, कई लोग जो है, एक तो हूतीज है मेनली, जिन्होंने कहीं कब्जा कर रखा है। ठीक, कॉन्फ्लिक्ट जोन रेड वाला देखिए, ये है रेड। और येम, येमनी गवर्नमेंट फोर्सेस जो हैं ये सब हैं अभी, मतलब ज़्यादा फोर्सेस अभी इन्हीं का ही है। हूती फोर्सेस जो है आपके ये हैं, ठीक है ना, ये वाला कलर जो है। और सना तो इनकी वो है, कैपिटल है, कैपिटल में देखो हूतीज ही अभी है। ग्रीन वाले यूएई के द्वारा जो है जो लड़ाके हैं वो काम कर रहे हैं यहाँ पर, और यूएई के द्वारा ये भी हैं जो एंटी हूती फोर्सेस हैं वो भी यहाँ रखे हुए हैं। अब देखिए एक और इसमें डायग्राम देखते हैं यहाँ पर, ये ठीक, देखिए समझ लेते हैं, यमन ये रहा और ये है बाब अल मंदब, ठीक। यहाँ पे कौन सा, ये स्ट्रेट ऑफ हार्मुज है, गल्फ ऑफ एडन है, एडन की खाड़ी है, रेड सी हो गया, ये आगे जाके स्यूज कनाल से होते हुए जो है आपका मेडिटेरेनियन जाती है। स्यूज कनाल ब्लॉक हो गई है, एक बड़ा सा वहाँ से जा रहा था जो है शिप, और वो वहाँ से उसमें कुछ स्टोरेज उसका गिर विर गया तो उसकी वजह से ब्लॉकेज हो गई है स्यूज कलान कैनाल, ठीक है। ओमान यहाँ पे है देखिए, जो कि अरेबियन सी में गल्फ ऑफ ओमान हो गया। ओमान की जो है मस्कट होती है कैपिटल, ठीक, इनकी सना है। और ये सऊदी अरेबिया होगा पूरा, Riyadh सऊदी अरेबिया की कैपिटल है। देखिए यहाँ पे है ईरान। अब जो ये हूतीज़ हैं, ये कहा, ये ईरान है शिया डोमिनेटेड, और जो सऊदी है वो सुन्नी डोमिनेटेड है। अब ये शिया सुन्नी क्या है, मुस्लिम्स में आपका इस्लाम में जो है ये दो सेक्ट्स हैं, ठीक है, लिख दे रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, ठीक। तो ये जो है आपका, इनके बीच में लड़ाई चलती रहती है, ठीक। इसमें ज़्यादा उसमें नहीं जाएंगे, बस समझ लीजिए कि हूतीज़ जो हैं आपका वो शिया हैं और इनको सपोर्ट दिया जा रहा है ईरान के द्वारा, और ये चाहते हैं कि सऊदी अरेबिया में जो है पीस वीस ना रहे, इनस्टेबिलिटी बनी रहे, ठीक। ये पूरा कहानी है यहाँ पे। और इनिशिएटिव जो ये आप, आप देखिए जो पीस क्लॉज लाया गया है, इसमें यही है कि सना का जो एयरपोर्ट है वो खुल जाएगा, होडेडा, होडेडा जो पोर्ट है ये भी जो है खुल जाएगा, ताकि इसके ज़रिए फूड और फ्यूल का इम्पोर्ट जो है ईंधन और खाद्य आयात जो है गतिविधियाँ प्रारंभ होंगी। ये दोनों ही जगहें Riyadh के एनिमी यानी सऊदी अरेबिया के एनिमी द्वारा जो है अभी कंट्रोल्ड है, नियंत्रित हैं। Iran aligned Houthi movement, Iran के मतलब नक्शे कदम पे चल रहा है हूती मूवमेंट, ये कहा जा रहा है, ठीक। तो सऊदी अरब चाह रहा है कि थोड़ी थोड़ी चीज़ें खुलें और फ्यूल और फूड जो है चीज़ें मिले, मतलब सीज़ फायर की बात करी उन्होंने, ठीक। पॉलिटिकल नेगोशिएशन चल रहे हैं सऊदी बैक्ड गवर्नमेंट और हूती के साथ में, हो सकता है फिर से रीस्टार्ट हो जाए। कॉन्फ्लिक्ट हूती में क्या हुआ, देखिए अरब स्प्रिंग एक आई 2011 में, ट्यूनीशिया से चालू हुई वेस्ट एशिया में, समझिएगा।
अरब स्प्रिंग क्या है, ये नाम पूछा भी आ चुका है, UPSC ने पूछा भी था। एक्चुअली प्रो डेमोक्रेसी मतलब डेमोक्रेसी के लिए डिमांड चालू हुई। ज़्यादातर जो वेस्ट एशियन जो कंट्रीज़ हैं वो मोनार्की हैं और मतलब वहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है, ठीक। तो डेमोक्रेसी आए उसके लिए चालू हुई, उसका नाम अरब स्प्रिंग दिया गया, ठीक, 2011 का। और इसी के ज़रिए क्या हुआ कि अली अब्दुल्ला सलेह जो थे उनको हटा दिया गया और फिर उनकी जगह जो है उन्हीं के डेप्यूटी जो है अब्डरा अब्डराबू मंसूर हादी को बना दिया गया, ठीक। लेकिन हादी साहब ने भी ज़्यादा कुछ काम किया नहीं और निपट नहीं पाए ये फूड इनसिक्योरिटी, करप्शन, इन सबसे। 2014 में क्या हुआ कि जो हूतीस थे उनकी वजह से जो यमन में के अंदर बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट हो गए, ठीक, हादी के अंतर्गत लोकल रीजनल इंटरनेशनल एक्टर्स के में बीच में। और हूदी जो ग्रुप एक ऐसा है, जैदी शिया हैं, ये मुस्लिम्स हैं, और जिन्होंने इस जगह को हज़ारों सालों से जो है यहाँ पे रूल किया है, उनका किंगडम रहा है। तो उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा जो है द्वेष हो गया जो है किसके खिलाफ, हादी के खिलाफ। और क्योंकि उन्होंने काफ़ी टाइम तक इलेक्शन नहीं होने दिए हादी जी ने आप आने के बाद भी। अब जब भैया अरब स्प्रिंग चला था डेमोक्रेसी के लिए, और डेमोक्रेसी की सबसे बड़ी जो है एक फाउंडेशन होती है फ्री एंड फेयर इलेक्शन, और यहाँ पे इलेक्शन ही नहीं होने दे रहे। फ्री फेयर तो बाद में होगा, जब इलेक्शन पहले होगा तब तो होगा। तो इसकी वजह से जो है और कई सारे नेगोशिएशन भी नहीं कर रहे थे हादी, तो नए कॉन्स्टिट्यूशन पे, नए संविधान पर। तो इसकी वजह से जो है हूतीज़ ने, और फिर ये कहा जा रहा है कि और कि ये जो हादी थे ये सऊदी अरेबिया के प्रो थे, तो हूतीज़ ने जो है, जो कि शिया हैं, तो ईरान से मदद ली और हूतीज़ ने जो है वहाँ पे तो यमन में तो कब्जा जमाने की कोशिश करी ही है, सऊदी अरेबिया में भी इंस्टेबिलिटी फैलाने की कोशिश करी। अच्छा, सऊदी अरेबिया ने क्या किया कि सबके साथ में मिलकर यहाँ पे जो बताया गया है मिलिट्री एक कोलिशन बना लिया, ठीक, सैन्य गठबंधन, और फिर यमन के ऊपर मार्च 2015 में जो है अटैक कर दिया हादी की रिक्वेस्ट पे। हादी ने इनको बुलाया था सऊदी अरेबिया को, समझना, ठीक। और हौदी जो है फिर भी काफ़ी आगे बढ़ते चले गए। वर्स्ट वर्ल्ड का वर्स्ट जो है ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस हुआ है, अरे बहुत नरसंहार मचाया है ऐसा, मतलब वैसे देखा जाए सऊदी अरेबिया में बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा नहीं कि हौतीस ने ही ये चालू किया था, बहुत उनके ऊपर अत्याचार भी हुआ है। दोनों लोग जो है कोई भी ठीक नहीं है, दोनों ही दूध के धुले बिल्कुल नहीं है, काफ़ी दिक्कत है, ठीक। ये कॉन्फ्लिक्ट जो है लार्जर जो शिया जो है ईरान और सुन्नी जो है सऊदी अरेबिया के बीच का एक मतलब कहा जा रहा है कि लड़ाई का एक मतलब वो पार्ट बन गया है ये, ठीक, यमन को जो झेलना पड़ रहा है।
कोविशील्ड की खुराक जो है अंतराल की में वृद्धि की जाएगी और जो है नाइनटीन, कोविड नाइन्टीन जो शील्ड है, पहले चार, अब इसको चार से आठ वीक का जो है इसके बीच में अंतराल किया जाएगा इन, इंटरवल। ठीक, पहले कितना चार से छः था, बता चुका हूँ मैं। और जो कोविशील्ड है, ये देखा गया है कि इंडिया में जो है बानवे प्रतिशत तक जो है कोविशील्ड ही दी जा रही है। कोवैक्सीन सिर्फ और सिर्फ आठ परसेंट आठ परसेंट है। कोविशील्ड जो है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा बनाया जा रहा है, जो अडार पुणे वाला आपने नाम सुना होगा, ठीक, और वो लोग बना रहे हैं। और ये किस पे बेस्ड है? AstraZeneca AstraZeneca Oxford Oxford university के साथ में मिलकर एक कंपनी एस्ट्राजेनेका उसने बनाई है। इसकी एफिकेसी जो है इतनी ज़्यादा अच्छी है नहीं, मैं आपको सच बताऊं, ठीक। देखिए वैक्सीनेशन चल रहा है, मैंने आप लोग, अगर आप लोग मेरा लगातार ये पूरा सुबह छः बजे रोज़ देख रहे हैं तो आप लोग पता होगा कि वैक्स, ये वैक्सीन जो है, और मैंने अभी आपको बताया कि जो ये आरएनए बेस्ड वायरस है, तो इसको आसान भाषा में समझें तो ये बहुत चेंज अपने आप करता रहता है। तो कई यूके बेस्ड नया स्ट्रेन आना, साउथ अफ्रीका बेस्ड नया स्ट्रेन आना कोई आम, बिल्कुल आम बात है, ठीक। इसमें कोई नई बात नहीं है कि स्ट्रेन नई अपने आप को बदल रहा है, ठीक, क्योंकि आरएनए बेस्ड में होता ही है। अब दिक्कत ये है कि एस्ट्राजेनेका जो है वो उसकी एफिकेसी ऑलरेडी जो है सेवेंटी कुछ परसेंट है, ठीक है, और जो नया जो साउथ अफ्रीका स्ट्रेन आया है, ठीक, ये वायरस का, उसके खिलाफ तो और भी कम है। इसी वजह से मैंने आपको बताया भी था, साउथ अफ्रीका ने जो है वैक्सीन की डोजेस भेज दी थी वापस, कोविशील्ड वाली, ठीक है। और इंडिया में भी देखा जा रहा है कि ज़्यादातर जो है नाइन्टी टू परसेंट इसी को ही दिया जा रहा है कोविशील्ड को, आपने अभी देखा तो। और अब जो है आज के अगर मैं देखूं तो यहाँ पे कई सारे नए स्ट्रेन्स भी आए हैं जो है कोविड कोविड के। तो क्या ये कितना प्रभावशाली, ये देखने वाली बात है। हालांकि जो दिया जा रहा है सरकार का ऐसा समर्थन है तो अच्छा ही होगा, लेकिन फिर भी सिर्फ लगाने के लिए है, क्योंकि मैंने आप लोगों को ये भी पहले बताया था कि वैक्सीनेशन कराने से पहले एंटीबॉडीज़ कितनी है, क्या है, उसका भी टेस्ट होना चाहिए, क्योंकि आप जो वैक्सीन लगा रहे हो ये एक एटीन्यूएटेड जो है आपके वायरस ही तो हैं, बहुत ही कमज़ोर हालत के, जिसको आप बॉडी के अंदर इंटर वो करा देते हो एंट्री, और फिर जो हमारी प्रतिरक्षात्मक जो प्रणाली है यानी कि इम्यूनिटी सिस्टम है, वो उसको जो है मारता है और फिर याद कर लेता है, मतलब इसको ये याद कर लेता है कि अगली बार आएगा तो और तेज़ी से इसको मारेंगे, चाहे इतनी भी तादाद में आ जाए। तो वैक्सीन का यही तो है, लेकिन एंटीबॉडीज़ ही जो ये याद करती हैं, ये सब बी सेल और ये जो टी सेल्स हैं, जो किलर सेल हैं जो उसको मारती हैं, अगर वहीं आ, कितना है क्या नहीं उसका टेस्ट नहीं हो रहा, सीधे वैक्सीनेशन हो रहा, तो क्या ठीक है क्या?
तो ये सारी चीज़ें हैं, आप लोग को मेंस में अगर क्वेश्चन आता है तो इस पर इस तरीके के पॉइंट लिखना पड़ेंगे। फिलहाल इसमें UPSC में प्रीलिम्स में भी क्वेश्चन पूछ सकता, थोड़ा डीप में ही पूछेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा ये हो चुका है, अब ये तो पूछे नहीं, पूछेगा नहीं कि कोविड नाइन्टीन क्या है, ठीक। तो ये वाली बात है, ठीक है। रीज़न जो है यहाँ पे यही है कि इसका A Z D one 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 two two जो है उसमें बताया गया कि बारह वीक तक का अगर इंक्रीज़ किया जाए तो एफिकेसी जो है, प्रभावकारिता जो है बहुत बढ़ जाती है। और ये फाइंडिंग जो है यूएस, चिली, पेरू में देखा गया है। अभी देख रहे हो सेवेंटी नाइन परसेंट तक है अगर सेकेंड डोज जो है थोड़ा चार वीक के बाद दिया जाता है तो, ठीक है। ये चीज़ है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने कहा है कि इंक्रीज़ कर दो डोज के बीच में डिफरेंस इंटरवल। और दो जो है एक्सपर्ट ग्रुप थे, उन्होंने मिलके भी इस पे जो है मोहर लगाई है अपनी। क्या नाम है उनका? राष्ट्रीय तकनीकी सलाहकार समूह, और दूसरा है national expert group on vaccine administration for COVID nineteen, N E G V A C, ठीक। ग्रुप ने ये एग्जामिन किया है कि साइंटिफिक एविडेंस देखे गए हैं, मतलब ऐसा नहीं वैज्ञानिक साक्ष्यों पे देखा गया है कि Covid nine Covid Covishield vaccine जो है के ऊपर जो क्लिनिकल ट्रायल हुए हैं उनको देखा गया है और ये कंक्लूड किया गया है, निष्कर्ष निकाला गया है कि वैक्सीन की जो है छः से आठ के बीच में अगर सेकेंड डोज दिया जाए तो वैक्सीन की प्रभावकारिता बढ़ती है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया जो है वो A Z D one two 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 का जो है एक वर्जन बना रहा है। एस्ट्राजेनेका एक के कोलैबोरेशन है किसके साथ, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, उन्होंने एक वैक्सीन बनाई। अब सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया क्या कर रहा है, उसकी रेप्लिकेशन कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे बस एक जो फॉर्मूला बन गया उसी को बनाने का एक बहुत बड़ी फैक्ट्री है, ठीक। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने इसको नहीं बनाया है, ध्यान रखना, ठीक। ये वाली बात है। चलिए अगले टॉपिक पे चलते हैं। अगला टॉपिक है हमारा, आरबीआई ने एक पैनल बनाया है ताकि वो मूल्यांकन कर सकें जो बैंक की आवेदन है उनका, ठीक। ये पाँच मेंबर का कमेटी है, इसके जो हेड हैं वो पहले आरबीआई के डिप्टी गवर्नर रह चुके हैं, इनका नाम है श्यामला गोपीनाथ, ठीक। जो भी यूनिवर्सल बैंक्स या फिर स्मॉल फाइनेंस बैंक हैं उनकी जो आवेदन आए हैं उनको जो है मूल्यांकन किया जाएगा, ठीक। और जो है मूल्यांकन कर लेगी वाली कमेटी तो उसके बाद जो है फिर आपका जो है कौन इसको करेगा, चेक करेगा। देखिए इस कमेटी का जो नाम दिया गया है वो क्या है, एस ई ए सी, यानी स्टैंडिंग एक्सटर्नल एडवाइजरी कमेटी। अब देखिए किसी ने आवेदन दिया, ठीक, आवेदन को पहले आरबीआई जो है कुछ चेक प्राइमरी चेक करेगी, ठीक, और उसके बाद जो है वो क्या करेगी, वो उठा के दे देगी एस ई ए सी को, जो कि श्यामल गोपीनाथ के द्वारा जो है हेड किया जा रहा है। और फिर वो बताएंगे कि भैया हाँ ये सही है, जो भी मानक रखे गए तो उसको पूरा कर रहे हैं, यूनिवर्सल बैंक की तरह इसको बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए, ये सारी चीज़ें। ठीक, समझ में आ गई बात। ये सिंपल सा है, इसका गोपीनाथ जी जो है इसके हेड हैं, ये बस जानना समझना ज़रूरी है। ठीक, एस ई ए सी जो है ये कई सारे एमिनेंट पर्सन जो होते हैं और जिनको तजुर्बा होता है बैंकिंग, फाइनेंशियल सेक्टर, वित्तीय सेक्टर से और अदर रेलेवेंट एरियाज़ में, वो इवेल्युएट मूल्यांकन करते हैं एप्लीकेशन का। ठीक, और टेन्योर जो है इसका तीन साल का है और ये पार्ट होगा सेंट्रल बैंक के अर्लियर प्लान जो कि ऑन टैप लाइसेंसिंग का। ठीक, कि कैंडिडेट जो भी आए जाते हैं बैंक खोलना, उनके लिए खुले हैं दरवाजे, अपना एप्लीकेशन दे, अगर सही लगेगा तो उनको जो है बैंक खोलने की आजा, की आज़ादी नहीं, सॉरी, बैंक खोलने की इजाज़त दे दी जाएगी। ठीक, गाइडलाइंस जो हैं वो ये हैं कि RBI जो है एप्लीकेशन को पहले चेक करता है, फिर वो इसको दे देता है आपका एस ई ए सी को कि इवेल्युएट करो और फिर ये बताओ कि भैया ये एलिजिबल पात्र हैं कि नहीं है। ठीक, और ये इवेल्युएट फिर करता है एस ई ए सी। और जो लार्ज इंडस्ट्रियल हाउसेज हैं, ठीक है ना, बड़े बड़े कंपनी जैसे टाटा, आपका बिरला और आपका रिलायंस, इन लोग को रखा नहीं गया, एक्सक्लूड कर दिया गया है, जो पात्र मतलब एंटिटी नहीं है, बट वो लोग इन्वेस्ट कर सकते हैं बैंकों में दस परसेंट तक। ठीक है ना, जो मतलब मान लो टाटा जो है तो उसका किसी बैंक कोई खुला तो उसमें दस परसेंट तक जो है हिस्सेदारी हो सकती है, लेकिन इनके सौ इससे ऊपर नहीं हो सकती, ये वाली बात साफ समझ लो। ठीक, एक non operative financial holding company होगी, उसको बनाया जाएगा। और ये जो है देखिए, कोई अगर प्रमोटर, प्रमोटर कौन होता है, जैसे टाटा है, टाटा किसी बैंक को में मतलब खोल रहा अपनी वो जो है उसको कुछ पेमेंट वेमेंट दे रहा है, कुछ पैसे लगा रहा है, तो प्रमोटर कहलाएगा। ठीक, तो अगर कोई भी प्रमोटर जो है व्यक्तिगत रूप से या फिर stand alone promoting converting entity है, इकाई है, तो उसके लिए अब जो है ज़रूरी नहीं है कि उसको non operative financial holding company जो है बनानी पड़े। ध्यान रख लेना, बनानी पड़े, अब मैंडेटरी नहीं है, इतना ही ध्यान रखो। ठीक, और जो है ये मतलब कोई प्रमोटर अगर व्यक्तिगत रूप से या फिर stand alone promoting converting entity है तो उसको अब ये non operating financial holding company बनाने की ज़रूरत नहीं है, बस इतना ध्यान रखना जरूरी है। ऑन टैप लाइसेंसिंग यही है कि आप जो है लगातार आवेदन दीजिए, सही लगेगा तो आपको जो है मौका मिलेगा बैंक खोलने का। और इसका यही है कि यूनिवर्सल बैंक के लिए जो है 2006 में इसके लिए लाइसेंसिंग के लिए गाइडलाइंस दिए गए थे। कोई भी रेसिडेंट इंडिविजुअल्स यानी कि इंडिया में रहता है एक सौ बयासी या फिर एक सौ बयासी दिन से ज़्यादा और जो है अपना प्रोफेशनल है और उसको 10 साल में अगर दस साल का तजुर्बा है बैंकिंग और फाइनेंस में, ठीक, सीनियर लेवल पे, तो वो पात्र है कि प्रमोट कर सकता है यूनिवर्सल बैंक। यूनिवर्सल बैंक क्या होते हैं? ये एक तरीके के फाइनेंशियल वित्तीय इकाइयाँ हैं जो कि जैसे कि आपका कमर्शियल बैंक, वाणिज्यिक बैंक, जैसे आपका जो हो गया आईसीआईसीआई हो गया, ठीक, आपका एचडीएफसी हो गया, एसबीआई हो गया, सब वाणिज्यिक बैंक है, ठीक है ना। शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक भी बोलते हैं। शेड्यूल्ड क्यों? आरबीआई जो एक्ट है उसके शेड्यूल टू में आते हैं इनका नाम, ठीक है। Financial institutions, non banking financial companies, ये सब जो है यूनिवर्सल बैंक की कैटेगरी में आते हैं, which undertake multiple financial activities under one roof, thereby creating a financial super market, ठीक। कमर्शियल बैंक, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन और आपका एनबीएफसी हो सकते हैं, ठीक। अच्छा, आप लोग के लिए एक और होमवर्क है, आज काफ़ी होमवर्क है। शेड्यूल जो है हमारे संविधान के, उनके बारे में आज आप लोग को पढ़ना है, लिखना है, जो है रिवाइज कर लेना अगर पहले आप बना चुके हैं। भारत का पहला एफपीओ जो है पोर्टल बनाया गया है, ये उत्तर प्रदेश द्वारा बनाया गया है। किसान कल्याण मिशन जो है ओवरऑल जो है हमारा मिशन है फार्मर्स के अच्छाई के लिए, उनकी इनकम को डबल करने के लिए, उसी के अंतर्गत यूपी एफपीओ शक्ति पोर्टल खोला गया है, ठीक। ये पोर्टल जो है पहला है और जो कि इंडिया में ऐसा बनाया गया है, Bill and Melinda Gates Foundation की मदद से बनाया गया है और इसके साथ में डिपार्टमेंट ऑफ agriculture भी इसमें है। ये मतलब इसमें मौका मिलेगा, बढ़िया जो है फ़ायदा पहुंचाया जाएगा फार्मर जो कि ग्रास रूट लेवल पे बहुत मतलब छोटे किसान जो हैं, और इसमें जो फार्मर्स हैं, जो उत्पादक ग्रुप ग्रुप्स हैं, प्रोड्यूसर ग्रुप्स हैं, ट्रेडर्स हैं, जो आपके व्यापारी हैं, डिपार्टमेंट ऑफ agriculture है और और भी जो एलाइड डिपार्टमेंट है स्टेट गवर्नमेंट के, वो सब एक प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे। स्टेट में, यूपी स्टेट में पाँच सौ छिहत्तर एफ पी ओज हैं, Farmer Producer Organization, जिसमें जो है 2.15 लाख फार्मर्स हैं, और इसमें से जो है चार सौ इकहत्तर एफ पी ओज में से अभी तक पोर्टल पर जो है चार सौ इकहत्तर आ चुके हैं, ठीक। यूपी जो है आपका देखिए इंटरनेशनल बॉर्डर शेयर करता है नेपाल के साथ में, ठीक। बाकी आपका देखिए उत्तराखंड से शेयर करता है बॉर्डर, हिमाचल प्रदेश से, सहारनपुर से आपका हरियाणा, ये यूनियन टेरिटरी से करता है विद स्टेट, आपका जो है हाफ स्टेट है दिल्ली, एनसीटी, राजस्थान, मध्य प्रदेश, ठीक। आपका यहाँ पे छत्तीसगढ़ हो जाएगा, सोनभद्र। पूरी इंडिया के एक ऐसा जिला है जो कि चार स्टेट से जो है टच करता है, ठीक। छत्तीसगढ़ हो गया, झारखंड हो गया, बिहार हो गया, देख रहे हो यहाँ से भी जुड़ा हुआ, और यहाँ पे एमपी हो गया, ठीक। तो ओवरऑल जो है कितने से बॉर्डर करता है यूपी, बताओ सारे यूपी वाले अपने दोस्तों। बेनिफिट जो है क्या है इस पोर्टल का कि फार्मर देखिए उनको एक मार्केट बेस मिल जाएगा, उनकी मंडी पे जो है डिपेंडेंसी ख़त्म हो जाएगी, कम हो जाएगी, अपना नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे जो है ट्रेड कर पाएंगे अच्छे से।
फार्मर जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं, जो भी डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट चाहिए ऑर्गेनाइजेशन से संबंधित जो है इस पोर्टल पे आराम से डाउनलोड कर लो। जो भी इंफॉर्मेशन एफपीओ को चाहिए सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल होगी। कोई डिस्प्यूट है तो वो भी आराम से जो है यहाँ पे उसका आराम से त्वरित समाधान किया जाएगा। और फार्मर जो है उनको रेलिवेंट इंफॉर्मेशन जो है स्पेसिफिक सब्जेक्ट पर उनके अपने विलेज, ब्लॉक, डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पर जो भी चाहिए वो सब भी मिल जाएगी वहाँ पर। तो इस पोर्टल को विजिट कर सकता है क्या, आप कर सकते हैं क्या, एक बार चेक करिएगा ज़रूर, ठीक। और प्राइम मिनिस्टर मोदी जी का जो विजन है, डबल करनी है फार्मर की इनकम 2022 तक, पाँच ट्रिलियन की economy बनानी है 2024 तक, और जो है जनरेटिंग एम्प्लॉयमेंट, रोजगार बढ़ाना है, मार कुपोषण को ख़त्म करना है, वीमेन को सशक्तिकरण करना है, ये सारी चीज़ें करनी है। इसमें एक्स्ट्रा फैक्ट ये है कि मिनिस्ट्री ऑफ agriculture जो है उसने स्कीम लॉन्च करी थी, एक नई स्कीम जिसका नाम था formation and promotion of ten thousand F P Os. Ministry of agriculture की है, टेन थाउजेंड एफ पी ओज बनाने की बात करी गई थी, ठीक। उत्तर प्रदेश में कितने हैं अभी तक बताइए कमेंट करके। और हम लोग आ गए हैं अपने फेवरेट सेक्शन को हमने कहा I S P से, इसमें हम लोग पढ़ते हैं, पढ़ के समझते हैं कि किस तरीके से जो है क्वेश्चन हमें लगाना भी आना चाहिए एग्जाम ओवर में। गांधी पीस प्राइज से संबंधित कौन से स्टेटमेंट सही हैं? महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के अवसर पर वर्ष 2005 में संस्थान का जो है गठन किया गया, ठीक, गांधी पीस प्राइज का। क्या ये सही स्टेटमेंट की गलत है? दूसरा यह है कि एक करोड़ रुपए इसमें नगद मिलते हैं, एक प्रशस्त एक प्रशस्ति जो है पत्र मिलता है और एक पट्टिका के साथ साथ एक उत्तम पारंपरिक हस्तशिल्प हथकरघा आइटम भी मिलता है। क्या स्टेटमेंट सही है बताइए। अभी जो है भारत के, भारत जो है किसको दे रहा है अली गांधी पीस प्राइज? आपका जो है राष्ट्रपति ये जो थे यहाँ के पूर्व, अभी राष्ट्रपिता भी हैं बांग्लादेश के, शेख मुजीबुर रहमान, इनको। और ओमान के, अभी आप लोगों ने आज यमन पे पढ़ा, उसके बगल में कौन सा कंट्री है? ओमान है। ओमान में पोर्ट है डुकुम, डुकुम। इंडिया ने इसको ले रखा है ताकि मतलब काउंटर कर सके, चाबहार में अपनी पहुंच अच्छे से रख सके। और ये नेवल पोर्ट है, वहाँ पे अपना जो है इंडिया थोड़ा बहुत रखता है मिलिट्री विलिट्री वाली चीज़ें, ठीक। इंडिया भी कम नहीं है, कोई अगर ज़्यादा कोई हल्के में ले रहा हो तो देख ले आके, ठीक। बाकी ओमान के पूर्व सुल्तान जो है स्वर्गीय काबूस बिन सैद अल सैद को क्रमशः 2020 और 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। अब शेख मुजीबुर रहमान भी जी भी ख़त्म हो चुके हैं, ठीक। उनकी जो बेटी है वो इस समय जो है वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर है, ठीक है। तो ये है, देखिए पहला स्टेटमेंट गलत है और दू, दूसरा तो ये सही है, इसलिए दूसरा और तीसरा आंसर यानी कि ऑप्शन बी हो जाएगा। एक सौ पचानवे में चालू हुआ था, ठीक। कोई ऐसा व्यक्ति जिसने सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक ट्रांसफॉर्मेशन किया हो, नॉन वायलेंस और अदर गांधीयन मेथड का यूज़ करते हुए उसको दिया जाता है। ये सिर्फ कोई भी इंडिविजुअल का मतलब ये है कि कोई भी नेशनैलिटी हो, इंडिया का होना जरूरी नहीं है, रेस, क्रीड और सेक्स का हो, कोई भी किसी को भी दिया सकता है। बस काम उसको गांधीगिरी करके अगर किया है उसने, ट्रांसफॉर्मेशन लाया है सामाजिक, आर्थिक और पॉलिटिकल वाला, तो उसको मिल सकता है, ठीक। अल्टीमेट मिलिट्री स्ट्रेंथ इंडेक्स से संबंधित कौन सा स्टेटमेंट गलत है? देखिए अल्टीमेट ये किसने रिलीज की है? defence वेबसाइट है मिलिट्री डायरेक्ट, ठीक। तो ये स्टेटमेंट देखिए बिल्कुल सही है, ठीक है ना। और पूछा क्या गया? गलत। तो अब ऐसे ध्यान रखिए, according to the study the Russian military is the strongest military force in the world. देखिए रशिया तो नहीं हो सकता, या तो चाइना होगा या फिर यूएसए होगा, तो आपको क्या लग रहा है बताइए, ठीक। और उसके बाद ये इसमें इस इंडेक्स में इंडिया को बताया गया इकसठ पॉइंट के साथ में चौथी सबसे स्ट्रांग मिलिट्री है पूरी दुनिया में, और इसके बाद जो है फ्रांस है, ठीक है, अट्ठावन पॉइंट पॉइंट के साथ में 58 पॉइंट्स के द्वारा। तो अब देखिए दूसरा स्टेटमेंट है गलत, तो और पूछा क्या गया है दूसरे वाला, तो और पहला स्टेटमेंट है सही, तो बी ऑप्शन हो जाएगा ओनली टू। अब देखिए मिलिट्री डायरेक्ट जो वेबसाइट है उसने बताया कि चाइनीज मिलिट्री सबसे खतरनाक है, दुनिया में सबसे मजबूत है, यूएसए सेकंड नंबर पे है, रशिया तीसरे नंबर पे है, इंडिया छठे नंबर पे है, ठीक। और जो है आपका इंडेक्स किस पे बेस्ड होता है, बजट कितना लाया गया है, कितने मिलिट्री पर्सनल हैं, कितना एयर, सी, लैंड और न्यूक्लियर रिसोर्सेज हैं, संसाधन है हमारे पास, एवरेज सैलरी क्या है, वेट कितना है इक्विपमेंट्स का, ये सारी बात है, ठीक। तो इसी के साथ में हमारा आज का सेशन खत्म होता है। अगर आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज़ लाइक से सब्सक्राइब जरूर करिए। अगर आप लोग को Paid Group से जुड़ना है, UPSC का UPSC 2021 का Complete Paid Group और EPFO क्रैश कोर्स हमारा चल रहा है 2020 का, अगर आप लोग ज्वाइन करना चाहते हो eight five six four double eight zero five three zero nine six zero nine six nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। चलिए आप लोग से फिर से कल मुलाकात होगी छः बजे पे और इसी अपने चैनल पे only current affair वाले पे। और आप लोगों को अगर टेलीग्राम हमारा फ्री ज्वाइन करना है तो ias UPSC दो उन्नीस इसको सर्च करिएगा, ias UPSC 2019, ठीक। तो आप लोगों को फ्री टेलीग्राम चैनल हमारा मिल जाएगा UPSC से संबंधित, इसको आप ज्वाइन कर लीजिएगा। EPFO वाले भी ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें सारी जानकारी, सारे जो है हम लोग NOTIFICATION ना भी आए यूट्यूब पे तो आप लोग को यहाँ पे मिल जाएगा, ठीक। तो तब तक के लिए चलिए अलविदा लेते हैं, कल फिर मिलेंगे सुबह छः बजे, तब तक के लिए अलविदा लेते हैं। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।